आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello, so the given question is in which cancer type no tumor is formed. कहते कि कौन से ऐसे कैंसर है जिसमें tumour नहीं बनता। तो सबसे पहले हम tumour समझते हैं कि tumour होता क्या है, ठीक है। तो क्या होता है, जो नॉर्मल सेल्स होते हैं वो वो उनमें कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी होती है, ठीक है। यानी कि ये मल्टीप्लाई करते हैं, ग्रो करते हैं रेगुलेटेड वे में एंड कंट्रोल्ड वे में। बट जब cells unregulated plus uncontrolled way में ग्रो करने लग जाएं, उसको हम बोलते हैं tumour सेल, कि ये सेल tumour सेल्स बन चुके हैं, ठीक है। बट अगर ये tumour सेल क्या करें, स्प्रेड करने लग जाएं, स्प्रेड करने की प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं मेटास्टेसिस। अगर ये जो tumour सेल है एक ही जगह में कन्फाइंड ना रहे, स्प्रेड करने लग जाए, यानी कि मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी को शो करें, तो वे बन जाता है कैंसर। कि अगर वो एक ही जगह पे कन्फाइंड है, ठीक है, तो उसको हम बिनाइन tumour बोलते हैं। अगर ये tumour सेल्स एक ही जगह पे कन्फाइंड है, एक ही ऑर्गन में कन्फाइंड है, वो बिनाइन tumour होता है। बट अगर ये स्प्रेड करने लग जाए, मतलब कि, तो अगर ये tumour एक जगह से बाकी जगह में स्प्रेड करने लग जाए तो वो कैंसर होता है। तो कहते हैं कि ऐसा कौन सा कैंसर है जिसमें कोई tumour नहीं बनता। तो जो हमारा ब्लड होता है, ब्लड जो होता है वो रेगुलेट करता है, है ना। ब्लड हमारे पूरी बॉडी में रेगुलेट करता है, किसी एक जगह पे नहीं रहता। तो जो ब्लड में tumour नहीं बनता, सीधा कैंसर ही बनता है, उसमें tumour जो होगा वो नहीं बनेगा, क्योंकि ब्लड तो पूरी बॉडी में स्प्रेड करता है और स्प्रेडिंग वाले को हम बोलते हैं कैंसर। तो ब्लड कैंसर में कोई tumour फॉर्मेशन नहीं होती, सीधा कैंसर बनता है। I hope this clears your doubt. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।